Breaking News ICAI का इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आ चुका है आज के डेट में। ये अनाउंसमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो रिक्वेस्ट करेंगे वीडियो को आपको कहीं पे स्किप नहीं करना है। किनके लिए इंपॉर्टेंट है? जिनका एग्जाम सीए का नवंबर 22 में हो रहा है। इस वीडियो में बात करेंगे ऑफिशियल अनाउंसमेंट के बारे में, उसको आप लोग कैसे चेक करोगे इसके बारे में भी बता देंगे। I know कि इस अनाउंसमेंट को जब मैं अपडेट करूंगा तो कुछ स्टूडेंट के मन में डाउट आ जाएगा, तो उस डाउट का क्लियर मैं वीडियो के लास्ट में कर दूंगा। फाइनली आईसीएआई ने ओपन कर दिया exemption window November 22 student के लिए for CA intermediate and CA final November 22 student के लिए। अनाउंसमेंट देखने के लिए आपको आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। जैसे ही आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे, अब आपके सामने ऑफिशियल अनाउंसमेंट शो कर रहा है। अगर किसी भी स्टूडेंट को एग्जाम्पशन अगर चेक करेंगे वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम होता है तो उनको 27 अक्टूबर 2022 से पहले मेल करना पड़ेगा, चाहे सीए इंटरमीडिएट का स्टूडेंट हो या सीए फाइनल के स्टूडेंट हो। इस वीडियो को सारे CA intermediate and CA final का स्टूडेंट जिनको एग्जाम्पशन भी नहीं होगा, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सारे CA intermediate and final student के साथ, because कि वो लोग जल्द से जल्द अपना एग्जाम्पशन स्टेटस चेक कर पाएँ। और वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम होता है तो 27 अक्टूबर 2022 आखिरी डेट है मेल करने के लिए। मेल करने का फाइनल और इंटरमीडिएट का आईडी, ईमेल आईडी आपके स्क्रीन पे शो कर आपको इसी मेल आईडी पे मेल करना है। मेल जब करोगे तो आपको scan copy of relevant marksheet को विथ एग्जाम्पशन ग्रांटेड को आपको एग्जाम डिपार्टमेंट को सेंड करना पड़ेगा, इन केस अगर आपको प्रॉब्लम होता है तो। अदरवाइज आप लोग एग्जाम्पशन स्टेटस में एग्जाम्पशन जरूर चेक कर ले। अब बात कर लेते हैं एग्जाम्पशन स्टेटस कैसे चेक करोगे। पहले स्टूडेंट एग्जाम वेबसाइट पे लॉगिन करके एग्जाम्पशन स्टेटस चेक करते थे। अगर कोई स्टूडेंट एग्जाम वेबसाइट पे लॉगिन करेंगे और यहाँ पे देखेंगे तो exemption November 22 closed show करेगा। जैसे कि जो लोग रेगुलर इस चैनल को फॉलो करते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि इस बार आप एग्जाम्पशन स्टेटस को एसएसपी पोर्टल के थ्रू चेक कर पाओगे, और वही हुआ। सारे स्टूडेंट अब एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करेंगे। सारे स्टूडेंट का मतलब ये हुआ जो भी सीए इंटरमीडिएट और सीए फाइनल स्टूडेंट को एग्जाम्पशन चेक करना उन स्टूडेंट के लिए। बाकी जो लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं CA intermediate and CA final का, तो उनको तो एग्जाम्पशन होगा नहीं, तो उनको क्या एग्जाम्पशन चेक करना। एग्जाम्पशन वही स्टूडेंट चेक करेंगे जिनको पेपर में एग्जाम्पशन मिला होगा। आपको एग्जाम वेबसाइट पे लॉगिन करना है। जैसे ही लॉगिन करोगे साइड में आपको एग्जाम्पशन से रिलेटेड विंडो शो करेगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे, आप सीए इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हो तो सीए इंटरमीडिएट यहाँ पे लिखा होगा, और सीए फाइनल के स्टूडेंट हो तो सीए फाइनल। इस पे क्लिक करके आप लोग अपना एग्जाम्पशन स्टेटस चेक कर सकते हो। बाकी जिन स्टूडेंट को एग्जाम्पशन नहीं होगा वहाँ पे कुछ भी शो नहीं करेगा। इस वीडियो कुछ फाउंडेशन स्टूडेंट देख रहे हैं, कुछ इंटरमीडिएट एंड फाइनल स्टूडेंट, उनके मन में डाउट होगा एग्जाम्पशन कहते किसको, एग्जाम्पशन कब मिलता है। तो इस टॉपिक पे मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है। आपके मन में थोड़ा भी डाउट हो तो उस वीडियो को देख लेना, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ शेयर कर दीजिए, क्योंकि स्टूडेंट को एग्जाम्पशन चेक करना बहुत जरूरी है। CA intermediate and CA final student को जिनको भी एग्जाम्पशन होगा, हाथ जोड़ करके भी रिक्वेस्ट करते हैं प्लीज़ शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, क्योंकि स्टूडेंट का लाइफ का सवाल है। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, ताकि आपको सीए रिलेटेड सबसे पहले इस चैनल पे अपडेट मिल सके। और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।